तो जी हाँ, नमस्कार किसान भाइयों, फिर से सरसों का भाव लेके आ गया हूँ सुबह सुबह आप लोगों के लिए। और आज दोस्तों मंडी में वैसा कुछ भाव नहीं है जैसा रहना चाहिए था, न ज़्यादा तेज़ी है न ज़्यादा मंडी है। दोस्तों एक स्टेबल भाव चल रहा है अभी। हालांकि शाम को उम्मीद है कि फिर से सरसों का भाव बढ़ने का, क्योंकि पिछले दो दिन से सरसों का भाव दोस्तों बढ़ रहा है, 200 300 सभी मंडी में भाव बढ़ा है। आपके मंडी में बढ़ा या नहीं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको अभी भी का भाव बता देता हूँ क्या कुछ भाव रहा है मंडी में। और शाम तक दोस्तों अधिक तेजी आने की संभावना है, क्योंकि मैं शाम को दोस्तों आपके लिए ऑलरेडी वीडियो लाऊंगा सात बजे। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है। शाम को रिपोर्ट बताऊंगा किस मंडी में कितनी तेजी आई। आज शुरू करते हैं नोहर अनाज मंडी से। नोहर में दोस्तों ग्वार का भाव अभी भी रहा है पाँच हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये क्विंटल से छः हज़ार बाईस रुपये क्विंटल तक रहा है। नोहर मंडी में सरसों का भाव देखा गया छः हज़ार सात सौ रुपये क्विंटल देखा गया। वहीं दोस्तों बात करेंगे संगरिया अनाज मंडी की, तो यहाँ पे सरसों का भाव देखा गया छः हज़ार पाँच सौ रुपये क्विंटल से छः हज़ार सात सौ रुपये क्विंटल देखा गया। बात करेंगे दोस्तों ग्वार का भाव का, तो चौवन सौ दस रुपये क्विंटल देखा गया। बात करेंगे दोस्तों हनुमानगढ़ मंडी की, तो सरसों का भाव वही सात हज़ार इक्यावन रुपये क्विंटल देखा गया, यहाँ पे एक अच्छा भाव। वही दोस्तों बात करेंगे रायसिंह नगर अनाज मंडी की, तो यहाँ पर दोस्तों आज सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं सरसों का जो आवक रहा है ढाई सौ क्विंटल। और दोस्तों हालांकि शाम को आवक हल्का सा और इससे ज़्यादा बढ़ने की उम्मीद है। और भाव रही है छः हज़ार आठ सौ पचास से सात हज़ार एक सौ चालीस रुपये क्विंटल। बात करेंगे सादुलशहर अनाज मंडी की भैया, तो यहाँ पर दोस्तों आज ज़्यादा तो नहीं, लेकिन नरमा का भाव रहा है चौरानवे सौ एक रुपये क्विंटल से दस हज़ार दो सौ रुपये क्विंटल तक। बात करेंगे दोस्तों जोधपुर अनाज मंडी की, तो जोधपुर अनाज मंडी में दोस्तों चना का भाव रहा है चौवालीस सौ रुपये क्विंटल से सैंतालीस सौ रुपये क्विंटल तक। और सरसों का भाव रहा है पचपन सौ रुपये क्विंटल से छियासठ सौ पचास रुपये क्विंटल तक। अब दोस्तों बात करें हम लोग श्री गंगानगर अनाज मंडी की भैया, तो सरसों का भाव रहा है बासठ पचास से सात हज़ार बासठ रुपये क्विंटल तक। बात करेंगे दोस्तों अगर हम लोग इसके बाद दोस्तों हम लोग बात करेंगे इलाहाबाद मंडी की। इलाहाबाद में सरसों का भाव देखा गया पैंसठ सौ रुपये क्विंटल से छः हज़ार सात सौ बयालीस रुपये क्विंटल तक देखा गया। चना का भाव पैंतालीस सौ पचास रुपये क्विंटल देखा गया। ग्वार का भाव पचपन सौ रुपये क्विंटल से संतावन सौ रुपये क्विंटल से उनसठ सौ रुपये क्विंटल तक देखा गया, मतलब पचपन सौ से लेके पाँच हज़ार नौ सौ रुपये क्विंटल तक। बात करेंगे मंडी आदमपुर की, सरसों का भाव बहत्तर सौ बयालीस। सिरसा अनाज मंडी की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों आज सबसे नरमा का भाव आठ हज़ार रुपये क्विंटल से दस हज़ार एक सौ रुपये क्विंटल तक। दोस्तों मोटू मोटा मोटी मैं बता दूं आपको, एक सरसों का भाव भी स्टेबल चल रहा है, ना ज़्यादा तेजी ना ज़्यादा डाउन देखा गया। हालांकि दोस्तों मंडी में अभी आवक घट रही है इसलिए भाव बढ़ा है।
मंडी में जब से आवक घटी है तब से भाव बढ़ता है, जब भाव आवक बढ़ जाएगी तो रेट घट जाएगा। हालांकि दोस्तों अभी नई सरसों आने में अभी भी मंडी में हम सभी जानते हैं कि एक से डेढ़ महीने का इंतजार है, तो जब तक दोस्तों नई सरसों नहीं आ जाती तब तक तो सरसों में तेज़ी बरकरार रहेगी और हंड्रेड परसेंट तेज़ी रहना भी चाहिए दोस्तों। अभी तो सरसों भैया गिरावट नहीं आने वाला है। हाँ, गिरावट तभी आएगा जब सभी किसान सोच लेंगे कि सरसों बेच देना है। और दोस्तों जयपुर में वही भाव चल रहा है, कल का ही भाव खुला है आठ हज़ार पच्चीस रुपये क्विंटल। दिल्ली में सात हज़ार छः सौ पचास चल रहा है दोस्तों, और सलोनी प्लांट में आठ हज़ार सात सौ पचास चल रहा है। शाम को शायद इससे तेज़ी और ज़्यादा आ सकती है। कानपुर में वही सात हज़ार सात सौ पचास चल रहा है। हिसार में छः हज़ार नौ सौ रुपये क्विंटल चल रहा है मंडी का भाव दोस्तों। और बता दें दोस्तों कामा कुम्हेर डिंग नगर में वही सात हज़ार छः सौ छत्तीस रुपये क्विंटल सरसों का भाव चल रहा है। और दोस्तों कानपुर में सात हज़ार सात सौ पचास, बूंदी में आठ हज़ार पाँच सौ, निवाई में सात हज़ार छः सौ, हिंडौन में सात हज़ार सात सौ पच्चीस, बयाना में सात हज़ार सात सौ पचास और रायसिंह नगर में छः हज़ार आठ सौ से सात हज़ार एक सौ पचास रुपये क्विंटल। खैरतल में सरसों का भाव दोस्तों सात हज़ार सात सौ, सरसों का भाव कोटा मंडी में आठ हज़ार पाँच सौ से सॉरी दोस्तों छः हज़ार पाँच सौ से छः हज़ार नौ सौ इकतालीस रुपये क्विंटल तक। निवाई में सरसों का भाव सात हज़ार सात सौ,
निवाई में सात हज़ार सात सौ रुपये क्विंटल। बाकी भाव बाकी अपडेट शाम को बताऊंगा छः बजे। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शाम को आपको पूरी रिपोर्ट दूंगा sarso mandi bhav के साथ। मैं हूं विवेक कुमार और आप देख रहे हैं आपका फेवरेट चैनल business Duniyadari. धन्यवाद।